Hello everyone, success to sociology पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप इस चैनल से नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और लोगों तक इस चैनल को शेयर कर दीजिए। तो आज की ये क्लास Sociology से संबंधित सभी एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। आप लोगों का समय बहुत कीमती है तो क्लास को फटाफट शुरू कर देते हैं। पहला क्वेश्चन है, ऐतिहासिक डेटा और अनुभवजन्य डेटा का एक साथ उपयोग करके भारत के ग्रामीण समाज के वर्ग संरचना में गतिशीलता का अध्ययन किसने किया है? S C Dubey, Oscar Lewis, Ramakrishna Mukherjee, A R Desai. Right answer बताइए। ऐतिहासिक डेटा और अनुभवजन्य डेटा का एक साथ उपयोग करके भारत के ग्रामीण समाज के वर्ग संरचना में गतिशीलता का अध्ययन किसने किया? राइट आंसर बताइए। S C Dubey, Oscar Lewis, Ramakrishna Mukherjee, A R Desai. Right answer है इसमें ऑप्शन थर्ड रामकृष्ण मुखर्जी। ऐतिहासिक डेटा और अनुभवजन्य डेटा का एक साथ प्रयोग करके भारत के ग्रामीण समाज की वर्ग संरचना में गतिशीलता का अध्ययन रामकृष्ण मुखर्जी ने किया है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने तर्क दिया था कि हरित क्रांति के बाद कृषि स्थापना में संलग्न श्रम संगठित क्षेत्र में अस्थायी रोजगार की तरह था? Paul Brass, G S Bhalla, Ashok Rudra, J Mohan Rao. Right answer बताइए। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है इसमें ऑप्शन थर्ड अशोक रुद्र। इस क्वेश्चन का आंसर कहीं कहीं पर पाल ब्रास भी दिया है, पाल रिचर्ड ब्रास। तो इस क्वेश्चन का आंसर कहीं अशोक रुद्र दिया है, कहीं पाल ब्रास दिया है। तो कंफर्म करके मैं बताऊंगी इसे कि राइट आंसर क्या होगा। तो ऑप्शन थर्ड इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक शिक्षा को अन्यथा के रूप में जाना जाता है। मध्यस्थता, व्यवहारवादी मॉडल, प्रतिरूप, गुप्त अधिगम। राइट आंसर बताइए।
सामाजिक शिक्षा को किस रूप में जाना जाता है? राइट आंसर है इसमें ऑप्शन ऑप्शन सेकंड व्यवहारवादी model. Option second right answer. Next question सुमेलित करना है। Kingsley Davis social capillarity theory, J C Caldwell social structure and fertility, Dumas interaction model, R Hill K Beck और M J Sykes wealth flow theory. एक चार तीन दो, तीन चार दो एक, दो चार एक तीन, चार तीन एक दो। राइट आंसर बताइए। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है इसमें किंग्सले डेविस का है सोशल कैपिलरिटी थियरी और जे सी कैडलवेल का है वेल्थ फ्लो थियरी। एक चार। ड्यूमा का है interaction model, R Hill K Beck और एम जे साइकोस का है सोशल स्ट्रक्चर एंड फर्टिलिटी। एक चार तीन दो। ऑप्शन फर्स्ट इसमें राइट आंसर है। Kingsley Davis social capillarity theory, J C Caldwell wealth flow theory, Dumas interaction model, R Hill K Beck और M J Sykes social structure and fertility. बुढ़ापे में जनसंख्या का अध्ययन करने वाला विज्ञान कहा जाता है? Gerontology, social work, social biology, genealogy. Right answer बताइए। राइट आंसर क्या होगा? बुढ़ापे में जनसंख्या का अध्ययन करने वाला विज्ञान। राइट आंसर है इसमें ऑप्शन ऑप्शन फर्स्ट जेरेंटोलॉजी। इस शब्द को 1903 में 1903 में इस शब्द को गढ़ा गया था। ऑप्शन फर्स्ट इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नगर निगम द्वारा कौन सा कर लगाया जा सकता है? मनोरंजन कर, टोल कर, गृह कर, उपर्युक्त सभी। राइट आंसर बताइए।
नगर निगम के द्वारा गृह कर लगाया जाता है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब हम परिवार को व्यक्तियों के गठित समूह के रूप में देखते हैं तब इसे कहा जाता है समिति, संस्था, समुदाय, वाय समूह। राइट आंसर बताइए। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है इसमें ऑप्शन फर्स्ट, समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता अंतर पीढ़ी संघर्ष का कारण बन सकती है? भूमि वितरण प्रणाली, शहरी प्रवास, समय के परिवर्तन के साथ मूल्यों का परिवर्तन, इनमें से कोई भी नहीं। ऐसी कौन सी विशेषता है जो अंतर पीढ़ी संघर्ष का कारण बन सकती है? राइट आंसर इसमें ऑप्शन थर्ड, समय के साथ मूल्यों का परिवर्तन। Option third right answer. Next question है, class and class conflict in industrial society पुस्तक किसने लिखी? Karl Marx, Dahrendorf, Max Weber, Merton. Right answer बताइए। राइट आंसर क्या होगा? Class and class conflict in industrial society ये पुस्तक उन्नीस सौ उनसठ में प्रकाशित हुई थी। राइट आंसर है इसमें ऑप्शन सेकंड डेहरेनडार्फ। डेहरेनडार्फ का जन्म एक मई उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था और सत्रह जून दो हज़ार नौ में इनकी मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू हिंसा अधिनियम से महिलाओं का संरक्षण किस वर्ष में पारित हुआ? उन्नीस सौ अट्ठानवे, दो हज़ार एक, दो हज़ार चार, दो हज़ार पाँच। घरेलू हिंसा अधिनियम से महिलाओं का संरक्षण किस वर्ष में पारित किया गया था? ये अधिनियम दो हज़ार पाँच में पारित हुआ था और 26 अक्टूबर 2006 को संपूर्ण भारत में लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिकता को अपूर्ण परियोजना के रूप में किसने माना? Derrida, Giddens, Althusser, Habermas.
आधुनिकता को अपूर्ण परियोजना हैबरमास ने माना है। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृत्यु दर के पत्र पर प्राकृतिक और राजनीतिक टिप्पणी को किसने लिखा है? Gillard, Warren T Thompson, John Grant, Notestein Friend. Right answer बताइए। मृत्यु दर के पत्र पर प्राकृतिक और राजनीतिक टिप्पणी। राइट आंसर है इसमें option third John Grant. Next question है, तेजी से औद्योगिकरण ने सफेदपोश अपराधों में वृद्धि की है। व्यवसायिक, कृषि, श्रम, कार्यालय लिपिक, स्कूल के शिक्षक। तेजी से औद्योगिकरण ने सफेदपोश अपराधों की दर में वृद्धि की है। राइट आंसर है इसमें ऑप्शन फर्स्ट व्यवसायिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत में बढ़े हुए जीवन काल के लिए जिम्मेदार नहीं है? चिकित्सा विज्ञान और प्रौद्योगिकी में उन्नत, महामारी का नियंत्रण, स्वास्थ्य देखभाल सेवाओं में सुधार, घटती जन्म दर। राइट आंसर बताइए। भारत में बढ़े हुए जीवन काल के लिए जिम्मेदार नहीं है। राइट आंसर है इसमें ऑप्शन फोर घटती जन्म दर, ये बढ़े हुए जीवन के लिए उत्तरदायी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औद्योगिक क्रांति के दौरान यूके में औद्योगिकरण किस उद्योग के माध्यम से हुआ? लोहा और इस्पात, कपास, वस्त्र, ऊन। राइट आंसर बताइए। औद्योगिक क्रांति के दौरान यूके में किस औद्योगिकरण किस उद्योग के माध्यम से हुआ था? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड वस्त्र उद्योग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता से पहले ग्रामीण भारत में प्रचलित सामान्य भूमि कार्य प्रणाली कौन सी थी? जमींदारी प्रणाली, रैयतवाड़ी प्रणाली, महलवारी प्रणाली, साझेदारी प्रणाली। एक दो चार, दो चार तीन, एक दो तीन, दो चार। राइट आंसर बताइए। स्वतंत्रता से पहले ग्रामीण भारत में प्रचलित सामान्य भूमि कार्य कार्यकाल प्रणाली कौन सी थी? राइट आंसर है इसमें जमींदारी, रैयतवाड़ी और महलवाड़ी। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिंग सामाजिक रूप से निर्मित है जबकि सेक्स जैविक रूप से दिया गया है। यह एक कथन है जिसके लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। नारीवाद की पहली लहर, नारीवाद की दूसरी लहर, क्रियाशीलता का उद्भव, वैश्वीकरण का प्रभाव। राइट आंसर बताइए। राइट आंसर क्या होगा? लिंग सामाजिक रूप से निर्मित है जबकि सेक्स जैविक रूप से। ये नारीवाद की कौन सी लहर थी? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, नारीवाद की दूसरी लहर। 1960 के दशक में संयुक्त राज्य अमेरिका में शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वैश्विक नीतियों का उद्देश्य नहीं है? शिक्षा की लागत को कम करना, शिक्षा तक पहुंच बढ़ाना, सभी के लिए शिक्षा को एक विकल्प बनाना, शिक्षा और प्रशिक्षण गुणवत्ता में सुधार करना। राइट आंसर बताइए। राइट आंसर क्या होगा? शिक्षा की कम लागत करना ये सही है, शिक्षा तक पहुंच बढ़ाना ये सही है, शिक्षा और प्रशिक्षण की गुणवत्ता में सुधार करना ये सही है। ऑप्शन थर्ड इसमें सही नहीं है। सभी के लिए शिक्षा को एक विकल्प बनाना ये ऑप्शन सही नहीं है, बल्कि इसकी जगह होना चाहिए था कि शिक्षा, शिक्षा के लिए सभी विकल्प उपलब्ध कराना, शिक्षा के लिए सभी विकल्प उपलब्ध कराना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इम्पीरेटिवली कोऑर्डिनेटेड एसोसिएशन की अवधारणा किसने दी? Coser, Collins, Marx, Dahrendorf. Right answer बताइए। इम्पीरेटिवली कोऑर्डिनेटेड एसोसिएशन की अवधारणा डेहरेनडॉर्फ ने दी है। ऑप्शन फोर इसमें राइट आंसर है। डेहरेनडॉर्फ ये जर्मनी, जर्मन ब्रिटिश समाजशास्त्री थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश काल के दौरान ग्रामीण बंगाल में कृषि वर्ग संरचना का अध्ययन करके किसने निष्कर्ष निकाला है कि भारतीय ग्राम समाज न तो एक स्थिर था और न ही एक समतावादी था? Nirmal Kumar Bose, Andre Beteille, Ramakrishna Mukherjee, D N Dhanagare. Right answer बताइए, किसने ऐसा कहा था कि भारतीय समाज न तो स्थिर था और न ही समतावादी था? राइट आंसर है इसमें option second Andre Beteille. Next question, आधुनिकता का परिणाम किताब किसने लिखा? Habermas, Anthony Giddens, Jacques Derrida, Michel Foucault. आधुनिकता का परिणाम ये बुक किसने लिखी है? राइट आंसर है इसमें option second Anthony Giddens. Next question है, निम्नलिखित में से कौन किसके संबंध में सही नहीं है? किसान छोटी परंपरा का प्रतिनिधित्व करता है। भारत में किसानों का मुख्य रूप से जाति पदानुक्रम के मध्य वर्ग द्वारा प्रतिनिधित्व किया जाता है। हालांकि किसान अपनी आजीविका के मुख्य आधार के लिए भूमि पर निर्भर है, लेकिन वह अपनी आजीविका सुरक्षा के लिए कई अन्य गतिविधियों का सहारा लेते हैं। इनमें से कोई नहीं। कौन किसान के संबंध में सही नहीं है? इसमें होगा किसान, यहाँ पर होगा किसान। किसान के संबंध में कौन सा सही नहीं है? किसान छोटी परंपरा का प्रतिनिधित्व करता है, ये सही है। भारत में किसानों का मुख्य रूप से जाति पदानुक्रम के मध्य वर्ग द्वारा प्रतिनिधित्व किया जाता है। हालांकि किसान अपनी आजीविका के मुख्य आधार के लिए भूमि पर निर्भर है, लेकिन वह अपनी आजीविका सुरक्षा के लिए कई अन्य गतिविधियों का सहारा लेते हैं। राइट आंसर है इसमें ऑप्शन फोर, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन फोर इसमें राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूंजीवादी समाज में गरीबी के मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य को किस संदर्भ में समझा जा सकता है? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था द्वारा उत्पन्न असमानता की प्रणाली उन लोगों के हाथों में केंद्रित है जो उत्पादन के साधन के मालिक हैं। श्रमिक वर्ग जो केवल अपने श्रम के मालिक हैं उन्हें खुले बाजार में मजदूरी के लिए बेचना चाहिए। मजदूर वर्ग को उनके काम का उचित वेतन मिलेगा। एक दो चार, एक दो तीन, एक चार तीन। राइट आंसर बताइए। तो इसमें राइट आंसर है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था द्वारा उत्पन्न असमानता की प्रणाली उन लोगों के हाथों में केंद्रित है जो उत्पादन के साधन के मालिक हैं। श्रमिक वर्ग जो केवल अपने श्रम के मालिक हैं उन्हें खुले बाजार में बेच। ये तीनों ऑप्शन सही हैं। एक दो तीन, ऑप्शन सेकंड इसमें राइट आंसर है। ऑप्शन फोर इसमें मजदूर वर्ग को उनके काम का उचित वेतन, तो मार्क्स के मार्क्स के समय में मजदूर को उनके काम का उचित वेतन जो है नहीं मिलता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नारीवाद के बारे में क्या सही है? यह केवल कामकाजी महिलाओं से संबंधित है, यह महिलाओं के अधिकारों की वकालत करता है, यह महिलाओं के योगदान से संबंधित है, यह पुरुषों की भूमिका को नकारता है। नारीवाद के बारे में क्या सही है? राइट आंसर बताइए। राइट आंसर है इसमें ऑप्शन सेकंड, नारीवाद महिलाओं के शोषण के खिलाफ एक वैश्विक आंदोलन है। ऑप्शन सेकंड इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा गुणात्मक अनुसंधान की मुख्य विशेषता है? सकारात्मक धारणाओं और डेटा विश्लेषण को दूर करता है, पहले से मौजूद पहले से मौजूद श्रेणियों को स्वीकार करता है, संख्यात्मक रूप से डेटा एकत्र करता है, डेटा विश्लेषण की अनुभवजन्य विधि का उपयोग करता है। राइट आंसर बताइए। गुणात्मक अनुसंधान की मुख्य विशेषता कौन सी है? राइट आंसर क्या होगा?
राइट आंसर है इसमें ऑप्शन फर्स्ट, सकारात्मक धारणाओं और डेटा विश्लेषण को दूर करता है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में मोत्स उत्सव मनाया जाता है? नागालैंड, त्रिपुरा, असम, पश्चिम बंगाल। मोत्स उत्सव ये कहाँ पर मनाया जाता है? मोत्स उत्सव नागालैंड में मनाया जाता है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। और यह उत्सव खेतों में बीज बोने के बाद मनाया जाता है। इसमें महिला और पुरुष इकट्ठा होते हैं और पारंपरिक नृत्य करते हैं। आग जलाकर आग के आग के बा, आग के बाहर खड़े होकर एक बड़ी बाहरी आग के आसपास इकट्ठा होते हैं और पारंपरिक नृत्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वस्तु और सेवा करने, वस्तु और सेवा करने सेवा कर ने भारत को बनाया है एक पूर्व और पश्चिम बाजार, एक साझा बाजार, अलग बाजारों का समूह, एक दक्षिण और एक उत्तर बाजार। राइट आंसर बताइए। वस्तु और सेवा कर ने भारत को, राइट आंसर बताइए। वस्तु और सेवा कर ने भारत को एक साझा बाजार बनाया है। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय बजट 2022 के अनुसार डिजिटल संपत्ति, क्रिप्टो करेंसी या किसी आभासी क्रिप्टो करेंसी संपत्ति के हस्तांतरण होने वाली आय पर कितना प्रतिशत कर लगाया गया है? बीस, पाँच, तीस, दस। राइट आंसर बताइए। राइट आंसर क्या होगा? किसी भी आभासी संपत्ति के हस्तांतरण से होने वाली आय पर तीस प्रतिशत कर लगाया जाता है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार भारत ने अप्रैल 2022 से शुरू होने वाले आने वाले वित्तीय वर्ष के लिए कितने वर प्रतिशत की आर्थिक वृद्धि का अनुमान लगाया? छः से छः प्रतिशत से छः पॉइंट पाँच प्रतिशत, सात प्रतिशत से सात पॉइंट पाँच प्रतिशत, आठ प्रतिशत से आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत और नौ प्रतिशत से नौ पॉइंट पाँच प्रतिशत। राइट आंसर बताइए।
आर्थिक सर्वेक्षण 2021 और 22 के अनुसार भारत ने अप्रैल 2022 में शुरू होने वाले आने वाले वित्तीय वर्ष के लिए कितने प्रतिशत का आर्थिक वृद्धि का अनुमान लगाया था? राइट आंसर इसमें ऑप्शन थर्ड, आठ प्रतिशत से आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉम्टे के अनुसार समाजशास्त्र की पारंपरिक पद्धति है प्रत्यक्षवाद, प्रति प्रत्यक्षवाद, साम्राज्यवाद, सापेक्षवाद। राइट आंसर बताइए। कॉम्टे के अनुसार समाजशास्त्र की पारंपरिक पद्धति है। राइट आंसर बताइए क्या होगा? राइट आंसर है इसमें ऑप्शन फर्स्ट, प्रत्यक्षवाद। तो आज टाइम नहीं था इसलिए थर्टी क्वेश्चन ही हो पाया। तो क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और ये क्लास यहीं तक। आई होप आप सबको ये क्लास पसंद आए। Thank you.